आज मैं इस वीडियो में औसत के लगभग 10 से 12 क्वेश्चंस कराऊंगा, 10 से 15 मिनट की वीडियोस होगी दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों के पसंद में आएगी दोस्तों। औसत के सारे के सारे क्वेश्चंस औसत के हम ट्रिक से करेंगे, बेसिक चीजें होंगी दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर महीने में किसी स्थान पर वर्षा दे रखी है, यहाँ पर 70 सेंटीमीटर, पैंसठ सेंटीमीटर, पचपन सेंटीमीटर, नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है। तो उस स्थान पर यहाँ पर आएगा औसत, आपको औसत वर्षा निकालनी है। तो औसत के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, ये तो सिंपल है कि इन सबको आप प्लस कर देंगे और प्लस करने के बाद आप क्या करेंगे दोस्तों, भाग कर देंगे 4 से। एक तरीका तो यही है। अब प्लस करने का सबसे आसान तरीका ये देखिएगा, सारी संख्याएं अराउंड ऑफ 70 के आसपास की हैं, तो आप क्या करेंगे, 70 आप कॉमन ले लेंगे, 70 प्लस अब बचेगा क्या, यहाँ से तो कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से तो 1 बचा, ठीक है। फिर क्या बचेगा, यहाँ से देखिएगा ये कितना है, 65 है, यहाँ से बचेगा माइनस के माइनस के 5, ये कम है ना माइनस के 5, ये तो पूरा पूरा बाहर आ गया, यहाँ पर तो 0 बचा। फिर ये माइनस के 5 है, यहाँ से कितना बचेगा दोस्तों देखिएगा माइनस के 15, और ये कितना बचेगा दोस्तों देखिएगा यहाँ पर सीधा सीधा 90 था, 70 हमने बाहर ले लिया, 70 बाहर ले लिया तो कितना बचेगा दोस्तों 20 बचेगा, और बटे में कितना आ जाएगा यहाँ पर 4। तो देखिए 15 और 5 20, और ये 20, 20 का 20 ऊपर कट गया तो ये पूरा का पूरा कितना हो गया 0। तो इस तरीके से इसका जो औसत आ गया वो 70 आ गया। दूसरा तरीका क्या है, आप इसको जोड़ करके भी कर सकते हो। जोड़ करके कैसे करोगे, 5 और 5 10, 10 का हो जाएगा देखिएगा 0 यहाँ पर, अगर आप इसको जोड़ करके कर रहे हैं 10 का 0 हासिल लगा 1, 9 और 5 14 और 6, 14 और 6 होता है दोस्तों कितना 20, 20 और जी 7 27 और एक हासिल का 28, ठीक है। और बटे में कितना जाएगा 4, 4 7 28। इस तरीके से भी सवाल को आप कर सकते हो, जैसा उचित लगे आप वैसा समझ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर रीता, गीता और संगीता की बहनों का भार क्रम से दे रखा है, यहाँ पर तीनों का भार दे रखा है और औसत भार ज्ञात करना है तीनों का। तो आप क्या करेंगे, इन तीनों को सबसे पहले प्लस कर लेंगे। क्या करेंगे, इन तीनों को सबसे पहले हम प्लस कर लेंगे औसत के लिए। अगर आपको औसत निकालना होता है तो सारी संख्याओं का आप प्लस कीजिएगा, 15 हो जाएगा ये, 5 और 8 13 और 4 17 और एक हासिल का 18, हासिल लगा 1, 3 और 4 7 और एक हासिल का 8। अब इसका औसत अगर आपको ज्ञात करना है तो औसत ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, इनका सो टोटल बटे कितना आ जाएगा दोस्तों, जितनी ये संख्याएं हैं तीन, तीन से इसको काटेंगे, तीन दूनी छः, बचे कितने दो हो गए अट्ठाईस, तीन नम सत्ताईस, तीन पंजे पंद्रह, उनतीस पॉइंट फाइव आ जाएगा इनका जो औसत आएगा वो आएगा उनतीस पॉइंट फाइव, ठीक है। उसकी ट्रिक है यहाँ पर, क्रिकेट की टीम के 10 सदस्यों की औसत आयु 30 वर्ष है, उनके साथ कप्तान को शामिल कर लिया जाता है तो औसत आयु में एक की वृद्धि हो जाती है। कप्तान की आयु ज्ञात कीजिए, तो अगर आपको कप्तान की आयु ज्ञात करनी है तो आप सिंपल करेंगे 30 प्लस, ठीक है। अब एक औसत आयु बढ़ जाती है, यहाँ पर औसत लिख लिया हमने, एक आयु बढ़ जाती है, एक मल्टीप्लाई बाई सदस्य भी आपका एक बढ़ गया, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर 30 प्लस 11, कितना हो जाएगा यहाँ 41 वर्ष। जो आपकी कप्तान की आयु है वो कितनी आ गई दोस्तों, 41 वर्ष। कितनी आ गई, 41 वर्ष। नेक्स्ट और है देखिएगा, इसको भी आप ट्रिक से करेंगे अपनी।
किसी दफ्तर के छह कर्मचारियों की औसत आयु सैंतीस वर्ष है। एक नया कर्मचारी नियुक्त हो जाने पर औसत आयु बार दो वर्ष कम हो जाती है। नए कर्मचारी की आयु ज्ञात कीजिए। देखिएगा पहले कितने वर्ष थी, सैंतीस वर्ष, कम हो जाती है मतलब माइनस कर देंगे यहाँ पर, कितनी हो जाती है, दो वर्ष कम हो जाती है। कितने कर्मचारी हो गए अब, सात, क्योंकि पहले छह थे अब कर्मचारी हो गए सात, तो सैंतीस माइनस सात दूनी चौदह, सैंतीस में से अगर आप चौदह घटाओगे तो बचेगा यहाँ पर तीन, तेईस। जो नया कर्मचारी था उसकी जो आयु थी वो कितने वर्ष थी, तेईस वर्ष थी। कितनी थी दोस्तों, तेईस वर्ष। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर, किसी कक्षा में 20 लड़कों की औसत आयु 12 वर्ष है। एक लड़के ने अपना स्थानांतरण कर लिया, उससे औसत आयु 0.2 वर्ष की कमी हो गई, उस लड़के की आयु ज्ञात कीजिए। स्थानांतरण करने का मतलब है दोस्तों वो वहां से छोड़ करके चला गया। तो प्रेजेंट टाइम में औसत आयु कितनी है, 12 वर्ष है। स्थानांतरण में क्या होता है, कम हो जाती है तो माइनस करेंगे, 0.2 वर्ष कम हो जाती है। अब लड़के कितने बचे दोस्तों, 19 बचे बस। अब इसको सोल्व कर लेंगे, बारह माइनस उन्नीस दूनी होता है अड़तीस, ठीक। अब इसको इसमें से घटा देंगे, बारह में से इसको घटाओगे तो कितना बचेगा, आठ पॉइंट टू वर्ष बचेगा, आठ पॉइंट टू वर्ष। डन। नेक्स्ट करते हैं इसी तरीके से क्वेश्चंस। एक परिवार के दस सदस्य रहते हैं जिनकी औसत आयु अट्ठाईस वर्ष है। एक व्यक्ति नौकरी पर चला गया जिससे औसत आयु एक बढ़ गई। नौकरी पर जाने वाले व्यक्ति की आयु ज्ञात कीजिए। ठीक है, औसत आयु पहले कितनी है दोस्तों, अट्ठाईस वर्ष है। ठीक है, अब यहाँ पर सिंपल सा है, सिंपल है, देखिएगा, औसत आयु एक वर्ष बढ़ गई, बढ़ गई में लगाओगे आप माइनस का इस तरीके से। ठीक है, अब व्यक्ति पहले कितनी थी, एक वर्ष, एक गुणा, अब व्यक्ति कितने बचे आपके सामने, नौ, तो अट्ठाईस माइनस कितना कर देंगे इसमें से, नौ। अगर इसमें से नौ माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है दोस्तों, उन्नीस वर्ष। कितना आ रहा है, उन्नीस वर्ष। बस इसमें याद रखना यह है कि अगर बढ़ जाती है तो एक को माइनस कर दोगे, कम हो जाती है तो प्लस कर देंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दस व्यक्तियों के एक समूह में साठ केजी के एक व्यक्ति को हटाकर उसके स्थान पर एक दूसरा व्यक्ति रख लिया जाता है, जिससे औसत भार एक बढ़ जाता है। नए व्यक्ति का भार ज्ञात कीजिए। तो नए व्यक्ति का भार ज्ञात करने के लिए आप सिंपल करेंगे, यहाँ पर देखिएगा दस व्यक्तियों के समूह में साठ किलोग्राम के एक व्यक्ति को हटाकर उसके स्थान पर एक दूसरा व्यक्ति रख लिया जाता है, जिससे कि उसके औसत भार में एक किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। नए व्यक्ति का भार ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर औसत नहीं दे रखा है, तो पहले सपोज that औसत कितना था, पहले पहले औसत होगा सपोज एक्स, औसत था पहले सपोज एक्स, तो टोटल कितना हो रहा था वो दस एक्स। ठीक है, अब एक व्यक्ति को हटा दिया, ठीक है, हटा दिया मतलब साठ वाले को हटा दिया। अब कह रहा है औसत जो औसत भार है उसमें एक किलोग्राम बढ़ जाता है। अगर यहाँ पर हमारा अब तो ये हट गया, इसके साथ में हमने एक नया व्यक्ति रख लिया था वाई, अब इसका औसत निकालोगे तो व्यक्ति तो दस है। अब इधर कह रहा है कि औसत एक बढ़ जाता है, इस तरीके से औसत एक बढ़ गया यहाँ पर औसत, इसकी इधर गुणा करेंगे दस एक्स प्लस दस बराबर दस एक्स माइनस के साठ वाई, साठ प्लस वाई, इससे ये कट जाएगा, साठ इधर जाकर जुड़ जाएगा, बराबर आ जाएगा यहाँ पर सत्तर। तो आप सीधा सीधा इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, अगर आपको ट्रिक से करना है ये सवाल, तो जो पहले वाला व्यक्ति हटाया जा रहा है साठ, और यहाँ पर अगर बढ़ रहा है तो आप प्लस लगा देंगे, ठीक है, और कितना एक बढ़ रहा है और उससे मल्टीप्लाई कर देंगे जितने व्यक्ति हैं, तो कितना आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा। बहुत आसान तरीके से ये ट्रिक हो गई इसकी। नेक्स्ट है, एक समूह में छह व्यक्ति थे, उसमें से 80 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति एक व्यक्ति के स्थान पर दूसरे व्यक्ति ले लिया गया, औसत भार तीन किलोग्राम कम हो गया, नए व्यक्ति का भार ज्ञात कीजिए। अगर इस टाइप से क्वेश्चन आता है तो आपको जो पहले वाला जो हटा रहे हैं उसका नाम वो लिखेंगे किलोग्राम, 80 किलोग्राम वाला व्यक्ति हम हटा रहे हैं, तीन किलोग्राम की कमी हो रही है, तो माइनस तीन गुणा जितने व्यक्ति हैं आपके पास वो, तो हो जाएगा अस्सी माइनस छः तीन अठारह, इसको घटाएंगे तो बचेगा यहाँ पर बासठ वर्ष। जो आपके सामने नया व्यक्ति आ रहा है वो कितना है दोस्तों, नए व्यक्ति का भार कितना हो गया, बासठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बीस व्यक्तियों का औसत पच्चीस है, बीस वर्ष औसत आयु के पांच व्यक्ति उनके साथ हो जाते हैं, तो औसत आयु ज्ञात कीजिए। देखिएगा यहाँ पर बीस व्यक्तियों का औसत पच्चीस वर्ष है, तो बीस की और पच्चीस की गुणा करेंगे, ठीक, और बीस वर्षों, बीस वर्ष औसत के पांच व्यक्ति हैं, यानी कि फिर बीस की और पांच की मल्टीप्लाई करेंगे। इनका कंबाइंड टोटल निकालना है, तो इन दोनों को जोड़ करके बीस व्यक्ति ये हैं और पांच व्यक्ति ये हैं, यानी कि बीस और पांच कितना हो जाएगा दोस्तों, इनको यहाँ पर लिख देंगे और इसको सॉल्व करेंगे। जब सॉल्व करेंगे तो बीस पंच, पच्चीस दूनी पचास, ये पाँच सौ हो जाएगा, प्लस <clears throat> बीस पंचे सौ बटे पच्चीस हो जाएगा। इनको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, छः सौ आ जाएगा, छः सौ बटे पच्चीस, इससे इसको काट देंगे, ठीक है। <clears throat> कितनी बार कटेगा दोस्तों, बारह बार कटेगा, ठीक, कितनी बार कटेगा, बारह बार। तो यहाँ पर देखिएगा औसत आ जाएगा इनका बारह वर्ष, कितना आ जाएगा दोस्तों, बारह <clears throat> वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चालीस व्यक्तियों का औसत आयु बयालीस सौ रुपये है, जबकि पैंतीस अन्य व्यक्तियों का औसत चालीस चार हजार है। सभी व्यक्तियों की औसत ज्ञात कीजिए। तो सिंपल करेंगे, चालीस गुणा बयालीस सौ, फिर प्लस हो जाएगा यहाँ पर <clears throat> पैंतीस गुणा चार हजार, और बटे में कितना आ जाएगा, इनकी संख्या यानी कि चालीस प्लस पैंतीस। अब इसको सोल्व कर लेंगे, सवाल का आंसर आ जाएगा। <clears throat> कैसे सोल्व करेंगे, दो जीरो तीन जीरो जाए चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, प्लस इसकी गुणा करेंगे तीन जीरो चार पंजे बीस, दो चार तिया बारह और दो चौदह, इनको जोड़ देंगे, फिर बटे में कितना आ जाएगा यहाँ पर पिछहत्तर। सॉल्व करेंगे इसको और, तो तीन जीरो तो यही हो गए, प्लस आठ छः चार जीरो दो तीन, इतना बटे कितना हो जाएगा दोस्तों पिछहत्तर। इसको सॉल्व कर लेंगे, कितना आएगा नीचे, ओनली पिछहत्तर आएगा, ठीक है, <clears throat> केवल पिछहत्तर आएगा नीचे। अब इसको काट देंगे, काट के जो हमारा आंसर आ जाएगा सिंपल तरीके से। इसको तो सॉल्व कर ही लेंगे दोस्तों आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर दस छात्रों का औसत प्राप्तांक पैंतालीस है, पंद्रह अन्य छात्रों का औसत प्राप्तांक चालीस है। सभी का औसत प्राप्तांक याद कीजिए। इस टाइप के क्वेश्चंस में दस गुणा पैंतालीस प्लस पंद्रह गुणा चालीस, सिंपल बटे जोड़ देंगे इनको। दस छात्र एक हैं और पंद्रह छात्र एक हैं, दस और पंद्रह पच्चीस हो जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे तो चार सौ पचास तो एक हो गया, प्लस पंद्रह चौका साठ, छः सौ एक हो गया, बटे में हो जाएगा कितना पच्चीस। अगर इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा ऊपर एक हज़ार पचास। एक हज़ार पचास को आपको डिवाइड करना है पच्चीस से, <clears throat> ठीक है। पच्चीस चौका सौ और पच्चीस दूनी पचास, कितना आ जाएगा यहाँ पर बयालीस आ जाएगा। बयालीस छात्रों के लिए कितना आ जाएगा दोस्तों बयालीस। उम्मीद है आपके समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारह यात्रियों का औसत भार साठ केजी है, जबकि शेष आठ यात्रियों का औसत भार पचपन है। सभी यात्रियों का औसत भार ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर सिंपल बारह गुणा साठ प्लस अट्ठारह गुणा पचपन, इस बटे में कितना आ जाएगा टोटल यात्री। टोटल यात्री कितनी है, बारह यात्री एक हैं और अट्ठारह यात्री एक हैं। इसको सोल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा बारह छह बहत्तर, सात सौ बीस ये हो गया, प्लस अठारह पंजे नब्बे, अठारह पंजे नब्बे, ठीक है, ये इसकी मल्टीप्लाई हो गई। बीस और अठारह जोड़ करके कितना हो जाता है दोस्तों तीस, तीस ये हो गया आपका। इनको जोड़ देंगे जीरो एक हासिल लगा फिर एक सत्रह, ठीक है, इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सत्रह, बटे में कितना हो जाएगा तीन। अब तीस, तीस से इसको काट देंगे, कितना आ जाएगा यहाँ पर देखिएगा तीन, तीन पंजे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस, कितना आ जाएगा यहाँ पर सिंपल सत्तावन के जी। उम्मीद है सवाल समझ में आ रहा होगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हमने लगभग बारह क्वेश्चंस कवर किए दोस्तों, ट्रिक से भी कवर किए। औसत की ये क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा। मैथ्स की तैयारी के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं।